क्याबिनेच मंत्री विक्रमादित्य सिंग और मंडी संसद्य एक्षेत्र के चुनाव प्रभारी सीधे हमासा जुड़े हुए हैं विक्रमादित्य सिंग जी बहुत स्वागत करती हूँ न्यूज एटीन को महत्वकुन समय देने के लिए बहुत धन्यवाद भी आपका अदा करती हूँ लेकिन कंग्रा रनौत बना विक्रमादित्य सिंग हिमाचल प्रदेश की राजनीती में बस यही सुनाई दे रहा है सर। यह देखिए मैं आपको पूरा विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि आने वाले समय में जब यह चुनावी जब यह चुनावी हुंकार भरी जाएगी और शंकनाद होगा तो जो उस इलाके के रियल इशूज है, लोगों के इशूज है, संसरियक शेत्र के जो विकासात्मक इशूज है, वहां के आयाइटीज है, सडकों का निर्मान है, वहां के लोगों के रोजगार की बात है, OPS जो कांग्रिस पार्टी ने लोगों को करमचारियों को दी है, इन चीजों के उपर बात होगी, मैं आपकी बात से बिलकुल सहमत हूँ, कि ये चुनाव किसी व्यक्ति विशेश का नहीं है, और व्यक्ति विशेश तक ही सीमित नहीं रहना चाहिए, we believe कि ये हिमाचल का चुनाव है, हिमाचलियत के ऊपर ये चुनाव लड़ा जाना और हमारा पूरा फोकस भी इसी विशे पर रहेगा इसका मैं आपको पूरा विश्वास दिलाना चाहता हूँ लेकिन विक्रमादित जी आप क्यों ऐसा मानते हैं कि कंगना रनौत ये सब नहीं कर पाएंगी हिमाचल के मुद्दों को वो क्यों नहीं उठा पाएंगी या फिर हिमाचल की जनता के साथ कनेक्ट वो नहीं कर पाएंगी क्योंकि क्योंकि कंगना रनौत जी का तो मैं बहुत मान समान करता हूँ हमारी बड़ी बहन की तरह है, मगर उनको हिमाचल के बारे में ABC नहीं पता, उनको तो ट्यूटर करकर भेजा गया है दिली से, कि आपने इतना बोलना है, इतना नहीं बोलना है, और इस से जदा तो मीडिया में बात ही नहीं करनी है, क्योंकि सब को पता है, भाज़बा को भी कह सकता हूँ, आप उनसे पूछना कि मंडी संसद्यक्षेत्र के अंदर कितने विधानसभा क्षेत्र आते हैं और उनके अगर वो नाम ले लें तो मैं मान जाओंगा, उनको यह नहीं पता कि कितने blocks है, कितने boots है, कितने इसमें जो है population है, कितने महिलाएं है, कितने बजर्ग है, कितने युवा साथी है, कितने यहां पे projects है, क्या यहां के issues है, उनको इसके बारे में ABC कंगना रनौज जी को नहीं आता है, केवल और केवल उनको इसलिए उतारा गया है, क्योंकि वो Bollywood की एक अभी नेतरी है, अच्छी बात है, Bollywood में उन्होंने अच्छा काम किया है, इसमें कोई दोराएं नहीं है, मगर राजनेतिक अखाडे में उनको हिमाचल के मुद्दों के बारे में कुछ भी नहीं पता है, यह बात मैं नहीं कह रहा हूँ, आज हिमाचल प्रदेश का बच्चा बच्चा यह बात कह रहा है, और जैसा मैंने आपको कहा, मैं आपको यह विश्वास दिलाता हूँ, मंडी संसेद्यक शेत्र के प्रभारी होने के नाते, कि वहाँ पर हम केवल मुद्दों के ऊपर यह चुनाव लड़ा जाएगा, व्यक्ति विशेश के ऊपर यह चुनाव नहीं लड़ा जाएगा. विक्रम आदिते जी, प्रभारी होने के नाते या प्रबल दावेदार होने के नाते? अब देखिए जो भी जिम्मेवारी पार्टी देती है मैंने तो हमेशा ये कहा है कि मैं हमेशा फ्रंट फूट पे रहे कर बैटिंग करता हूँ जो भी जिम्मेवारी मुझे पार्टी ने पहले भी दी है मैंने उसको भी निभाया है आगे भी जो भी जिम्मेवारी पार्टी मुझे देगी उसका मैं उस responsibility को उस दायत्व को निभाने का मैं हर सब्बफ प्रियास करूँगा ये मैं पूरी मजबूती के साथ कह सकता हूँ विक्रमादिते जी आपने कहा कि कंगना रनौत को मंडी संसद्यक चेतर में कितने विधान सभाग चेतर आते हैं कितने ब्लॉक्स हैं पंचायते हैं इसका ग्यान नहीं है और कुछ हद तक we agree कि probability इस चीज़ की है कि शायद नहीं हो लेकिन समय बहुत है अभी हिमाचर प्रदे की कोशिश कर रही है चुनौती अगर मान लीजिए आप मंडी संद्यक्शेतर से चुना अगर लड़ते हैं जिसकी अचकले हैं राचतिक गलियारों में तो आप मांते हैं चुनौती होगी देखिए मैं मानता हूं चुनाती नहीं होगी वो इसलिए नहीं होगी क्योंकि ये केवल एक ड्रामा है ये केवल एक रियल वर्ल्ड को रील वर्ल्ड में बदलने का एक जो है अनसक्सेस्फुल प्रियास भाजपा द्वारा किया जा रहा है अगर उनको इतनी सहनबूती इतना लगाव अपने क्षेत्र के लोगों के साथ होता तो जब हिमाचल में और खास करके मंडी संसिद्य क्षेत्र में इस शतावदी की सबसे बड़ी आपदा आई उस समय कंगना रनौज जी कहां थी क्या उन्होंने एक भी जगा जाकर जहां के वाज़ दोरे कर रही हैं उसी आलाकों में कई लोगों ने अपनी जाने खोई कई लोगों ने अपने बगीचे को खो दिया कई लोगों के सड़के बंद हो गई कई लोगों के बहुत नुकसान वहां पर हुआ क्या वो एक बारी भी उनकी शेतरों के अंदर गई किया उन्होंने वहां के लोगों की जो है दुखदर जाने की कोशिश करी आज केवल ये कहना कि मैं हिमाचल की बेटी हूँ मैं ये पूरे मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि हिमाचल मैं और भी बहुत सी ऐसी बेटियां हैं जिन्होंने की बेटी नहीं है इसलिए आज केवल इस तरीके की सहनबूती प्राप्त करना कि मैं हिमाचल की बेटी हूँ ये केवल एक माया जाल जो माया नगरी से एक अभी नेत्री आई हैं वो हिमाचल में माया जाल बुनने की कोशिश कर रही है मगर हिमाचल परदेश के लोग परदेश के लिए परदेश के लिए परदेश के लिए जिसका जिकर आपने भी किया की सबसे बड़ी तरास दी आई तो वो कहा थी तो वहाँ पर सरकागाट में वो मौझूद थी और मेरे रिपोर्टर ने उनसे सवाल किया था तो उन्होंने मंडियाली में ये जवाब दिया की से जिम्यदारी मेरी थोड़ी थी से ता रिप्रेजेंटेटिव चुनी रहे थे तिन अरिजमेवारी थी मुन्जों की दियो लगे पूछ दे हम तो थे हम तो ग्राउंट पे थे मैंने तो सरकागाट का दौरा भी किया मैंने तो लंबा थाज का दौरा किया सिराज का दौरा किया मंडी का दौरा किया कुलू मनाली का दौरा किया और रिकॉर्ड समय में हमने ब्रेजिस को रिस्टोर किया बनाएं और वहाँ पे जो हमारे बागवान है उनका उनका जो बागवानों का जो फल है वो समय पर मंडी में पहुंचा एस पीडेवलीडी मिनिस्टर हमने इसको इसको इन्शोर किया प्रतिबा सिंग जी जो सांसद है वरतमान में वो भी लोगों के बीच में गई मगर अगर ये कह रही हैं कि मैं मंडी की बेटी हूँ आप राजनीती को छोड़ दीजी अगर ये कह रही हैं कि मैं मंडी की बेटी हूँ तो मंडी की बेटी क्या केवल चुनावों के समय में याद आती है जब चुनाव नहीं चल रहे थे जब आपदा थी उस समय भी वहाँ उनको as a मंडी की बेटी उनको लोगों के बीच में रहना चाहिए था उनके सुकदर्थ को सुनना चाहिए था जानना चाहिए था आज केवल ये नारा देना कि मैं मंडी की बेटी हूँ और जब उस समय आपदा के समय में उनका उनका पुछा नहीं उनके बारे में ये तो उन का दोरा माप डंड है विक्रिमा अधिति जी जिस तरह से आपने मुद्दों को गिनाया कि किन-किन मुद्दों को लेकर कॉंग्रेस पार्टी जनता के बीच जाएगी अगर विधान सभा चुनाव की बात होती तो शायद यह मुद्द जस्टिफाइड होते लेकिन यह लोक सभा का चुनाव है केंद्र की उजनाव पर यह चुनाव लड़ा जाते और अगर मान लिया जाए कि कंगना रनौत बतौर एक केंद्र के हजार करोड रुपए लेकर आया अभी हाली मैं नितिन घटकरी जी हिमाचल आए हमीरपूर में आए और उन्होंने रिकॉर्ड उन्होंने आन रिकॉर्ड स्टेज पे कहा कि मैं विकर्मा दित्य सिंग जी के विशेश निवेदन पर एक सो पचास करोड रुपए हिमाचल को दे रहा हूं तो मैं कहने का मेरा ये तातपर्या है कि मुद्दा अगर उठाना हो केंद्र के समक्ष उसके लिए कोई फिल्म स्टार की आवशक्ता नहीं होती है उसके लिए लीडर्शिप की आवशक्ता होती हमने इसको प्रूफ किया है कि हम विपक्ष में होते हुए भी ह हमने केंदर से हिमाचल के लिए पूरा सयोग लाया है और आने वाले समय में भी हम हिमाचल की पैरवी केंदर में पूरी मजबूती से करेंगे तत्थों के उपर करेंगे तर्क के साथ करेंगे लॉजिक के साथ करेंगे फैक्ट के साथ करेंगे यह मैं कहना चाहता हूं और जि के पहले प्रधान मंत्री थे कभी कहती हैं आजादी हम को 2014 में मिली पहले आप मन बना लीजिए कि 2014 में अजादी मिली कि पहले प्रधान मंतरी डॉक्टर जो है सुवाश चंद्र बोस्त है इस तरीके की तथ्यहीन बाते करना वाटसाइप उनिवर्सिटी से पढ़ कर आना ये चीजें हिमाचल में चलनी वाले नहीं है विक्रमादिती जी एक आखरी सवाल एक आखरी सवाल आपकी और कंगना रनौत की प्रतिद्वंदिता के इतर नेता प्रतिपक्ष भी आपके उपर आरोप लगा रहे हैं और कि जो च्छे विधायक छोड़ कर गए हैं उनको उकसाने में आपके बहुत बड़ी भूमिका थी लेकिन आप फिर बाद में पलट गए और आपको पलटूराम की संग्या वो दे रहे हैं इस पर आपका रियाक्शन देखिए वो मुझे पलटने का जो है जैराम जी कह रहे हैं मैं ये कहना चाहूंगा आपको तो जो है आयोदिया जाने का निमंतरन तक नहीं आया हिमाचल से I was the only leader only leader जिसको जो है अयुद्या जाने का निमंत्रन आया और मैं हर परिस्थिति को मद्र नज़र रखते हुए अयुद्या 22 जनवरी को पहुंचा जो मैंने बात करी उसको मैंने पूरा किया इसलिए मुझे आप से कोई certificate लेने की आविश्यक्ता नहीं है और जहां तक भाजपा में किसी वज़ा से गए वो खुद उस चीज़ को जानते होंगे मैं उन चीज़ के उपर नहीं जाना चाहता हूं ठीक है हम बात सबसे करते हैं वो भी हमारे सहयोगी रहे हैं एक समय में हम अकठे पिजान सबा के अंदर बैठते हैं मैं अगर उनसे मिलने गया था तो मैं हाई की नौलिज से गया था प्रिंका गांदी जी ने में को कहा कि आप उनसे जाकर बात करिये और बात वहां पे हुई है उन चीज़ों पर क्या आगे क्या क्या नहीं हुआ मैं इन चीज़ों के बारे मैं नहीं जाना चाहता हूं मगर जैराम जी अगर मुझे ये आरोब दे रह के अगर उन चीज़ों के ऊपर मैं जाने लग गया तो जैराम जी को अच्छा नहीं लगेगा इसलिए मैं उनका बहुत मान सबान करता हूं और वान के बारे में कोई टिका टेपने नहीं करना चाहता हूं अंत्मे मैं यह ही कहूंगा कि ये चुनाव किसी और का नहीं है ये चुनाव किसी व्यक्ति का नहीं है, ये चुनाव मंडी के लोगों का होगा, हिमाचलियत का होगा, वहां के लोगों का होगा, रोजगार के उपर होगा, वहां के इंफ्रास्ट्रक्चर के उपर होगा, वहां के मेडिकल इंस्टिटूट्स के उपर होगा, वहां पे जो हमने क काम कॉंग्रेस पार्टी की सरकार ने आपदा के समय में किये है उसके उपर होगा जो सयोग मैं दिल्ली से लेकर आया हूं उसके उपर होगा और मुद्धों के उपर होगा ये बिना मतलब की जो राजनीती है कौन खा रहा है क्या पी रहा है क्या कर रहा है इन लोगों इन ची कर रहे थे और तमाम मुद्दों पर खासकर कंगना रनौत को लेकर जिस तरह से यह लड़ाई चिड़ी हुई है बयान बाजियों का सिलसिला चिड़ा हुआ है इस पर उन्होंने अपनी प्रतिक्रियां दी हैं अपनी बात रखी और आपको